हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों जो आज की वीडियो है, आज की वीडियो में हम परिस्थितिकी तंत्र का जो है ना पार्ट नंबर दो पढ़ेंगे, ठीक है। इससे पहले हमने पार्ट नंबर एक को पढ़ा दिया है, यदि आपने उसको नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है, आप जाकर इसको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वीडियो पार्ट नंबर एक है, पार्ट नंबर एक यदि आप पढ़ लेंगे तो पार्ट नंबर दो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से समझने आने वाला है। तो इसमें दोस्तों जो है ना हम परिस्थिति का पार्ट टू पढ़ेंगे, जिसमें हम परिस्थिति के जो ऊर्जा पिरामिड होते हैं, इन ऊर्जा पिरामिड के बारे में बात करेंगे, कौन सा पिरामिड सीधा होता है, कौन सा पिरामिड उल्टा होता है। तो आपको बता देता हूँ, बहुत अच्छे से क्लियर चीज़ों को आप करने वाले हो इस वीडियो में। आप इससे रिलेटेड हर एक क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हो, ये मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। एक बार आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपको हर एक चीज़ समझ में ना आए तो फिर आप दूसरी वीडियो नहीं देखना, मैं आपसे खुद बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से समझो और देखो। तो आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर देखो हम पार्ट नंबर एक में परिस्थितिकी और परिस्थितिकी तंत्र, ecology एंड ecosystem हम पढ़ चुके हैं। तो आज ये पार्ट टू में जो है ना ecosystem जो है ना इसके हम घटक मतलब ecosystem के टाइप पे बात करेंगे। तो आपको हम बता देते हैं जो ecosystem है, ये ecosystem ना टू टाइप का होता है, ठीक है। मतलब जो परितंत्र के जो घटक हैं साहब, ये दो हैं, ठीक है। कौन कौन से घटक हैं, जिसमें हमारा पहला जो घटक होता है परितंत्र का वो होता है अजैविक। क्या होता है साहब? अजैविक होता है। और सेकंड जो होता है ना साहब, हमारा होता है जैविक घटक। जी हाँ, जैविक घटक, एक जैविक और एक अजैविक। आप जानते ही हो ना, जैविक में जान होती है और अजैविक में जान नहीं होती है, ठीक है। जैविक और अजैविक, ठीक है। तो आपको बता देते हैं कि जो अजैविक घटक होते हैं वो थ्री टाइप के होते हैं मोस्टली, ठीक है। जिसमें हमारा पहला होगा भौतिक कारक, और भौतिक कारक में जो तापमान हुआ, आर्द्रता हुआ, है ना, वायुमंडलीय दाब हुआ, ये सब आ जाते हैं भौतिक घटक में। तापमान, आर्द्रता, प्रकाश, वायुमंडलीय दाब, ये सब आ जाते हैं, ठीक है। और अकार्बनिक सेकंड होता है इसका अकार्बनिक, अजैविक का ही टाइप का है। अजैविक में आ जाते हैं जो अकार्बनिक आते हैं जिसमें कार्बन नहीं होगा। अकार्बनिक का मतलब क्या होता है, जिसमें कार्बन, कार्बन क्या होता है, सी, जिसमें कार्बन सी ना हो वो होते हैं क्या, अकार्बनिक, ठीक है। तो इसमें से जल आ जाएगा, H two O, O, oxygen O two आ जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड आ जाएगा, ठीक है, नाइट्रोजन आ जाएगा। ये जो है ना अकार्बनिक पदार्थ हैं, ठीक है। क्या है, अकार्बनिक पदार्थ। अब बेटा कार्बनिक पदार्थ, ठीक है, देखो एक कार्बनिक पदार्थ का मतलब एक ये भी होता है जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन दोनों साथ साथ हों, वही होते हैं कार्बनिक मोस्टली, ठीक है। तो जिसमें से प्रोटीन है ना, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड है ना, और देखें तो ये वसा है ना, ये सब आ जाते हैं कार्बनिक पदार्थों में। किसमें आ जाते हैं, कार्बनिक पदार्थों में, ठीक है। तो ये आपका अजैविक घटक ना टोटल थ्री टाइप का होता है, भौतिक कारक, अकार्बनिक पदार्थ और एक कार्बनिक पदार्थ, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट है जो आपका है वो अजैविक घटक है, ठीक है, अजय सॉरी जैविक घटक। और जैविक क्या होता है, जिसमें जान होती है वो होता है जैविक, ठीक है। तो आपको बता देते हैं साहब, जैविक मतलब जान वाले, ठीक है। तो जैविक में सबसे पहले कौन आता है, जैविक में सबसे पहले आता है उत्पादक, प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर उत्पादक। उत्पादक में हरे पौधे मोस्टली रहते हैं। जितने भी हरे पौधे हैं साहब, ये सब रहे, जितने भी हरे पौधे हैं टोटल अगर काउंट करें तो ये उत्पादक है। क्यों? क्योंकि उत्पादक वो होता है जो सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा प्राप्त करके अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, स्वयं पकाते हैं साहब, इनको कोई डिपेंडेंसी नहीं रहती इनकी, ठीक है, वही उत्पादक होते हैं, ठीक है। जो सूर्य के प्रकाश से भोजन प्राप्त करके स्वयं अपना भोजन पकाते हैं उन्हें उत्पादक कहते हैं। और जितने भी हरे पौधे हैं, हरे पौधे से मतलब जितने भी, जैसे आपका, जे कोई भी फसल हो, कोई भी फसल हो, कोई भी पेड़, पेड़ हो, कोई भी पौधा हो, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, वो सारे हरे पौधे ना उत्पादक में जाएंगे, ठीक है। अब उपभोक्ता की बात करें साहब, उपभोक्ता वो होते हैं जो आपके, जो उत्पादक से भोजन प्राप्त करते हैं, उत्पादक से भोजन प्राप्त करते हैं। बट उपभोक्ता तो थ्री टाइप के होते हैं साहब, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता और तृतीय उपभोक्ता। तो इन पर भी बात करूंगा, टेंशन मत लो, है ना। उपभोक्ता ना तीन टाइप के होते हैं और उपभोक्ता में हमेशा ऑलवेज ना जंतु आते हैं। कौन आते हैं? जंतु आते हैं, ठीक है। जैसे हम एक जंतु हैं, ठीक है, जैसे कोई भी जानवर हुआ, ठीक है, कोई भी जानवर हुआ, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, कोई भी जानवर हुआ, तो ये सब क्या जाएंगे जंतु में। और जंतु है ना उपभोक्ता होते हैं, और उपभोक्ता प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय तीनों टाइप के होते हैं। आपको बताऊंगा कौन प्राथमिक, कौन द्वितीय, कौन तृतीय, ठीक है। अपघटक, ठीक है, तो अपघटक होते हैं जो, अपघटक वो होते हैं जो उपभोक्ता और उत्पादक के अवशेष को पचाकर मिट्टी में मिला देते हैं या वायुमंडल में उसको रिलीज कर देते हैं, ठीक है, उन्हें बोलते हैं अपघटक। क्या बोलते हैं? अपघटक। तो अपघटक कौन हो रहे हैं? अपघटक वो होते हैं जो उत्पादक और उपभोक्ता के अवशेष को पचाकर मृदा में मिला देते हैं, वायुमंडल में रिलीज कर देते हैं, उन्हें बोलते हैं अपघटक। और अपघटक में ऑलवेज ना सूक्ष्म जीव आती है, ठीक है। तो इन सब पे एक एक चीजों पे बात की जाएगी साहब, टेंशन मत लीजिएगा, आपको बस अभी स्ट्रक्चर दिखाया मैंने, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाता हूं। तो मैं सबसे पहले आपको उत्पादक के बाद में, उत्पादक से बारे में बात कर देता हूं। ऐसे पदार्थ जो सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा प्राप्त करके अपना भोजन, अपना भोजन, अपना खाना स्वयं पकाते हैं साहब, ठीक है। जो सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा प्राप्त करते हैं और अपना भोजन स्वयं पकाते हैं, उन्हें बोलते हैं उत्पादक। और सारे हरे पौधे मैंने आपको बताया ना, छोटा हरा पौधा हो, बड़ा हरा पौधा हो, कोई भी फसल हो, गेहूं की फसल हो, चने की फसल हो, मसूर की फसल हो, कोई भी फसल, छोटे से छोटा पौधा, बड़े से बड़ा पौधा, सारे पौधे ना उत्पादक में आ जाएंगे साहब, बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है इतनी सी भी, ठीक है। चलो उत्पादक समझ गए ना। अब उपभोक्ता, तो उपभोक्ता तो थ्री टाइप के होते हैं साहब। उपभोक्ता तीन टाइप के होते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता और तृतीय उपभोक्ता, ठीक है, प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय। तो आपको बता देते हैं आप, प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता, देखो मैं स्ट्रक्चर के तहत आपको समझाता हूँ। ये प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं ना, ठीक है, देखो ये तो उत्पादक हो गया है ना, जो सूर्य के प्रकाश से क्या करते हैं, सूर्य के प्रकाश से भोजन प्राप्त करते हैं, सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा प्राप्त करके अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, उन्हें उत्पादक बोलते हैं, तो ये उत्पादक हो गए। अब प्राथमिक उपभोक्ता साहब, प्राथमिक उपभोक्ता वो होते हैं, ठीक है, आपको बता देता हूं पहले, प्राथमिक उपभोक्ता पहले तो आप याद रखो कि शाकाहारी है, हमेशा हमेशा प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी होते हैं, ठीक है। और प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं वो पेड़ पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा शाकाहारी होंगे। क्यों होंगे शाकाहारी? क्योंकि प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा एंड हमेशा उत्पादक हरे पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, ठीक है। और आपको पता है ना, आपने सुना होगा पहले के जो व्यक्ति थे, पहले के जो जानवर थे, उनकी जो आयु थी ना बहुत लंबी हुआ करती थी। क्यों हुआ करती थी? क्योंकि पहले के उपभोक्ता जो होते थे वो प्राथमिक उपभोक्ता हुआ करते थे, वो केवल पेड़ पौधों पर अपना जीवन यापन करते थे, पेड़ पौधों से ही खाना पीना अपना प्राप्त करते थे, भोजन प्राप्त करते थे। लेकिन आज का जो मानव है साहब, आज का मानव है ना साहब, वो द्वितीय उपभोक्ता बन गया है। क्योंकि द्वितीय उपभोक्ता है ना सर्वाहारी होते हैं। सर्वाहारी मतलब वो मांस भी खाते हैं, मीट भी खाते हैं, और अपना जो भोजन है ना, भोजन भी जो है ना पेड़ पौधों से, पेड़ पौधों से भी जो हरे पत्ती हरे पौधे भी खाते हैं, मांस भी खाते हैं, सब। आज का जो मानव है वो सर्वाहारी हो चुका है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो मानव है वो सर्वाहारी है, मानव है सर्वाहारी है, मानव है द्वितीय उपभोक्ता है। इनको याद रखो आप बेस्ट तरीके से, ठीक है। तो प्राथमिक उपभोक्ता केवल पेड़ पौधे, पेड़ पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं और प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा शाकाहारी होते हैं। और द्वितीय उपभोक्ता होते हैं, द्वितीय उपभोक्ता होते हैं वो क्या करते हैं, उत्पादक को भी खाते हैं और यहाँ से आपके प्राथमिक उपभोक्ता भी खाते हैं, प्राथमिक उपभोक्ताओं को भी खा जाते हैं, ठीक है। तो वो सर्वाहारी कहलाते हैं। आपको एग्जाम्पल विद एग्जाम्पल बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे, टेंशन मत लो, अभी तो इनको समझा रहा हूँ, ठीक है। चलो अब जो तृतीय उपभोक्ता होता है साहब, तृतीय उपभोक्ता में हमेशा एंड हमेशा मांसाहारी आता है। तृतीय उपभोक्ता में कौन आता है? हमेशा मांसाहारी। जैसे आपने देखा होगा जो सांप होता है वो आपका मेढक को भी खा जाता है, है ना। सांप होता है वो चूहे को भी खाया जाता है, ठीक है। जैसे शेर है, शेर है ना, इंसान को भी खा जाता है, है ना। तो तृतीय उपभोक्ता ना हमेशा कौन से होंगे? मांसाहारी, मांसाहारी। जैसे चील हुआ, कौआ हुआ, ये मांसाहारी हुआ, शेर हो गए, ठीक है, ये क्या है? मांसाहारी। मांसाहारी तृतीय उपभोक्ता हमेशा मांसाहारी होंगे, द्वितीय उपभोक्ता सर्वाहारी होंगे, प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा ना शाकाहारी होंगे, ठीक है। और इसके बाद जो प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय पेड़ पौधे सबको, ठीक है, सबके अवशेषों को जब मिट्टी मिल जाते हैं तो मिट्टी में मिल जाते हैं तो मिट्टी में उपस्थित जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनको पचा देते हैं, खा जाते हैं, ठीक है, तो वो अपघटक कहलाते हैं। तो आपको अपघटक की परिभा-, परफेक्ट परिभाषा मिलेगी, इतना आप समझ गए होंगे। अब आगे समझाता हूँ आपको, चीज़ों को क्लियर करता हूँ। पहले मैं इनके एग्जाम्पल आपको एग्जैक्ट तरीके से बता देता हूँ, ठीक है। चलो आपको बता देता हूँ। आपको पता ही है हरे पौधे जो है ना वो आपके क्या हैं, जो हरे पौधे हैं साहब, हरे पौधे हैं, जो हरे पौधों जो है ना वो उत्पादक हैं, और जो हरे पौधे को खाते हैं वो क्या है, प्राथमिक उपभोक्ता। जो हरे पौधे को खाते हैं साहब वो प्राथमिक उपभोक्ता है, ठीक है। तो हरे पौधे कौन है साहब, उत्पादक हैं। कौन है, उत्पादक। और जो हरे पौधों को कौन खाता है, जैसे खरगोश खाता है, बकरी खाता है, चूहा खाता है, टिड्डी खाती है, तो ये चूहा, बकरी हुआ, चूहा हुआ, टिड्डी हुआ, ठीक है, ये कौन है साहब, प्राथमिक उपभोक्ता। तो आप इसके प्राथमिक उपभोक्ता के एग्जाम्पल में क्या लिख रहे हो, क्या लिख रहे हो, खरगोश, बकरी, चूहा, टिड्डी, ये प्राथमिक उपभोक्ता हुए साहब, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है। अब द्वितीय उपभोक्ता की अगर बात करें तो द्वितीय उपभोक्ता की बात करें तो आपको पता है कि जैसे भेड़िया हुआ, शेर हुआ, ठीक है, सर्प हुआ, है ना, ये चिड़िया हुई, क्या है ये साहब, ये द्वितीय उपभोक्ता है, है ना, क्योंकि द्वितीय उपभोक्ता जो है ना वो प्राथमिक उपभोक्ताओं को खा जाते हैं, ठीक है। तो इसमें मानव का सबसे बड़ा एग्जाम्पल लिख देना साहब कि आपसे पूछा जाता है कि मानव क्या है, तो मानव सर्वाहारी है, ठीक है। तो ये द्वितीय उपभोक्ता, ठीक है। क्या है कि जो चिड़ियाँ हैं ना वो टिड्डी को खा जाती हैं, ठीक है। तो आपको चिड़िया हुआ, सर्प हुआ, शेर हुआ, भेड़िया हुआ, ठीक है, ये द्वितीय उपभोक्ताओं में आप लिख लेना, ठीक है। चलो इसके बाद आपको तृतीय उपभोक्ता के बारे में एग्जाम्पल बता देता हूँ साहब। तृतीय उपभोक्ता कौन, तृतीय उपभोक्ता, ठीक है। तो जैसे आपका हुआ ना साहब केचुआ हुआ, ठीक है, आपका क्या हुआ, केचुआ हुआ, आपकी किलनी हुई, आपके जो बाज हुए, वो तृतीय उपभोक्ता हैं। और तृतीय उपभोक्ता हमेशा ना मांसाहारी होते हैं, ठीक है। तो प्राथमिक उपभोक्ता तो कैसे होती हैं, शाकाहारी, द्वितीय उपभोक्ता सर्वाहारी और तृतीय उपभोक्ता मांसाहारी। तो मैंने विद एग्जाम्पल के ना आपको बता दिया है, ये आप अपनी कॉपी में लिख लेना, अच्छे से समझ लेना, ठीक है। तो ध्यान रखो साहब, है ना। तो बकरी, चूहा, टिड्डी, है ना, ये खरगोश कौन है, प्राथमिक उपभोक्ता, भेड़िया, शेर, सर्प, चिड़िया, ठीक है। और ये कौन है, द्वितीय उपभोक्ता, मानव द्वितीय उपभोक्ता, ठीक है। केंचुआ, किलनी, बाज, ये हुए तृतीय उपभोक्ता।
ठीक है, तो परफेक्ट एग्जाम्पल मिल गए ना साहब आपको, ठीक है। चलो अब आपको अपघटक के बारे में बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो आपको बता देता हूँ सबसे पहले जो अपघटक है ना, इन्हें सफाई कर्मचारी भी कहते हैं। जो अपघटक को है ना सफाई कर्मचारी कहते हैं साहब, क्या कहते हैं साहब? सफाई कर्मचारी। किसको? अपघटक को, ठीक है। इनके अंदर आते हैं जो बैक्टीरिया और जो कवक होते हैं, है ना, लाइकेन हुआ, कवक हुआ, बैक्टीरिया हुआ, ठीक है। ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं, आपको ओवरऑल सूक्ष्म जीव बता रहा हूँ, ओवरऑल जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये कहलाते हैं अपघटक, ठीक है। लाइकेन, बैक्टीरिया, कवक, ये सब सूक्ष्म जीव, ठीक है। जो उत्पादक और उपभोक्ताओं के जो अवशेष होते हैं, जैसे अरे अरे शाम आपको बता देता हूँ, जब इंसान की मृत्यु हो जाती है तो इसके अवशेष मिट्टी में ही ना मिल जाते हैं। जब पेड़ पौधों की जब उम्र हो जाती है तो उसके जो पत्ते होते हैं, फूल होते हैं, वो जाके ज़मीन में ही नहीं मिलते क्या? आप ये बताओ। तो पेड़ पौधों के पत्ते हुए, फूल, ये अवशेष हुए, इंसान की हड्डियाँ, ये सब क्या हुए? अवशेष हुए, ठीक है। जो उत्पादक और उपभोक्ताओं के अवशेष को अपघटित कर मृदा में मिला देते हैं या वायुमंडल में रिलीज कर देते हैं, मुक्त कर देते हैं। और इनको जब देखो ये जैविक हैं, आपको पता है जो उत्पादक हैं, उपभोक्ता हैं, ये जैविक हैं, और इनको जब वायुमंडल में रिलीज कर देंगे या मृदा में मिला देंगे तो ये अजैविक घटकों में बदल देते हैं, अजैविक घटकों में बदल बदला जाते हैं। तो आपको ये बता देता हूँ, जो अपघटक होता है, अपघटक के जो पृथ्वी को संतुलित बनाए रखने की मुख्य भूमिका रहती है, ठीक है। अजैविक घटक में बदल देते हैं, जब ये मिट्टी में मिल जाएंगे, वायुमंडल में रिलीज हो जाएंगे, तो ये अजैविक घटकों में बदल जाते हैं, ठीक है बेटा। तो आपको इनको याद रखना है मेरे दोस्तों, ठीक है। पृथ्वी को संतुलित बनाए रखने में जो अपघटक है, यहाँ पर अपघटक कर लेना, अपघटक की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, जिससे हमारी पृथ्वी का संतुलन बना रहता है साहब, बना रहता है। इन चीज़ों को आप बहुत अच्छे से याद रखो, है ना, क्योंकि एक हर एक पॉइंट को है ना मैंने कवर कर रहा हूँ आपको, हर एक चीज़ को आपको कहीं डाउट में नहीं रहने दे रहा हूँ, फुल कॉन्सेप्ट के साथ मैं आपको समझा रहा हूँ। तो दिल से ना एक बार बेटा वीडियो को लाइक कर दो यार मेरे दोस्तों, है ना, वीडियो को लाइक कर दो। इस एक लाइक से ही हमारा मोटिवेशन डबल हो जाता है, आपका एक लाइक ही हम चाहते हैं, ठीक है। तो अब हम आपको पिरामिड के बारे में बता देते हैं, और पिरामिड आपको हर टाइप की बताएंगे, ठीक है। हमारा स्थलीय पिरामिड कैसा होता है, हमारा सागर और मरुस्थलीय पिरामिड किस टाइप का बनता है, तो आपको बता देते हैं, ठीक है। तो आपको पहले तो ऊर्जा पिरामिड, जो हमारा ऊर्जा पिरामिड चलता है, ठीक है, उत्पादक से उपभोक्ता, उपभोक्ता से अपघटक, ये कैसे चलता है उसके बारे में आपको बता देते हैं, ठीक है। तो हमारा जो ऊर्जा पिरामिड होता है आपको बता देते हैं, ठीक है। जो ऊर्जा पिरामिड होता है, ऊर्जा पिरामिड हमेशा ये सीधा, देखो आपने ये स्कूल में जब छोटी क्लास में होंगे तो आपने खूब ये इस टाइप के पिरामिड बनाए होंगे, ठीक है। तो ये आपका ऊर्जा पिरामिड होता है। इस टाइप का यदि आपका पिरामिड बना है तो आप समझ लेना कि वो पिरामिड सीधा होता है। इस टाइप का पिरामिड कैसा होता है? सीधा। लेकिन यदि पिरामिड आपको कभी इस टाइप का दिखाई दे जाए तो ये इस टाइप का जो पिरामिड हो जाए वो हमेशा उल्टा, ये पिरामिड है उल्टा और ये पिरामिड होता है सीधा, ठीक है। तो जो खाद्य श्रृंखला का पिरामिड होता है साहब, खाद्य श्रृंखला का जो पिरामिड होता है साहब, खाद्य श्रृंखला का पिरामिड हमेशा ना सीधा होता है।
सीधा होता है, ठीक है। आप सीधा क्यों होता है तो आपको बता देता हूँ। आप देख रहे हो आपके आसपास, आप देख रहे हो हरे पौधों की संख्या ज़्यादा है, हरे पौधों की संख्या ज़्यादा है, पौधों की संख्या आपको ज़्यादा मिलेगी, अक्सर आपको ज़्यादा ही मिलेगी, हमेशा आपको ज़्यादा ही मिलेगी, मतलब उत्पादक आपको ज़्यादा संख्या में मिलेंगे, उत्पादक आपको ज़्यादा संख्या में मिलेंगे। तो उत्पादक देखो आप ज़्यादा जगह कवर कर रहे हैं ना, उत्पादक ज़्यादा संख्या में होते हैं, ठीक है। और उत्पादक ज़्यादा संख्या में होते हैं और उत्पादक को खाने वाले फिर उससे थोड़ी सी कम संख्या में, मतलब शाकाहारी आपको कम, आजकल के समय में देखोगे तो शाकाहारी बहुत कम ही मिलेंगे, ठीक है, है ना। और हर कोई ना कहे अंडा खाओगे, अरे अंडा क्या मुर्गा ले आओ साहब, मुर्गा खाएंगे हम तो, है ना। तो ऐसा है ना, मांस शाकाहारी बहुत कम संख्या में, ठीक है। तो शाकाहारी कम संख्या में, उससे कम मिलेंगे आपको प्राथमिक उपभोक्ता मिलेंगे, बोलो मिलेंगे प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है। जैसे आपका आप देखो खरगोश की संख्या आपको कहाँ मिलती है, बहुत ज़्यादा कमी मिलती है, ठीक है। हिरण की संख्या आप देख रहे हो बहुत कमी मिलती है, ठीक है। इसके ऊपर आपको मिलेंगे मांस भक्षी, मतलब शेर। यदि आपको शेर के देखे जाए तो शेर की संख्या कितनी है साहब, शेर की संख्या बहुत कम है ना, ठीक है। तो इस टाइप से आपको ये जो ऊर्जा पिरामिड है, आपका जो खाद्य श्रृंखला का पिरामिड है, ये हमेशा हमेशा एंड हमेशा आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा सीधा, ठीक है। तो ये आपका ऊर्जा के क्षेत्र में, ठीक है, ये ऊर्जा का जो पिरामिड होता है हमेशा सीधा, ठीक है। और एक देखो आपका जो ऊर्जा पिरामिड है, खाद्य श्रृंखला का पिरामिड है, वो तीन टाइप से बनता है, ठीक है। एक आपका जो है ना ऊर्जा के रूप में ही बनता है, एक आपका संख्या, देखो आपको बता देता हूँ, खाद्य जो आपका ऊर्जा खाद्य श्रृंखला का पिरामिड है वो ऊर्जा के रूप में भी बनता है, ठीक है। और ऊर्जा के रूप में भी ये जो खाद्य श्रृंखला का पिरामिड होता है वो सीधा होता है, ठीक है। और संख्या के रूप में भी ये पिरामिड बनता है, और संख्या के रूप में भी ये पिरामिड हमेशा सीधा होता है, ठीक है। और भार के रूप में भी बनता है, किसके रूप में, भार के रूप में। तो भार के रूप में भी ये पिरामिड हमेशा ना सीधा ही बनेगा, ठीक है। तो ऊर्जा, संख्या और भाग, इन तीनों के रूप में ये जो पिरामिड होगा हमेशा हमेशा एंड सीधा बनेगा, आप इसको याद रखना है, ठीक है। तो आप आगे बढ़ें। अब देखो इस संख्या के रूप में, यहाँ पर आपको संख्या के रूप में पिरामिड दिखाया गया है, ठीक है, संख्या के रूप में पिरामिड दिखा गया है, दिखाया गया है, ठीक है। जैसे ये 100 किलो, जैसे उत्पादक है, उत्पादक से हमें 100 किलो ऊर्जा प्राप्त हो रही, कितनी किलो, 100 किलो ऊर्जा प्राप्त हो रही है। तो 100 किलो का केवल 10% भाग आपको शाकाहारी को मिलेगा। 10% यदि आपका, सॉरी, 1000 किलो का, 1000 का यदि 10% निकालेंगे तो कितना आएगा, 100 आएगा, ठीक है। फिर इस 100 का दस, सौ का दस परसेंट भाग यहाँ प्राथमिक उपभोक्ताओं को मिलेगा, ठीक है। अब 100 का 10% निकालेंगे तो फिर 10 जाएगा, मतलब इसको 10 मिलेगा, ठीक है। और इसका 10 निकालेंगे तो आपका जाएगा, जो है ना द्वितीय उपभोक्ता है उसको मिलेगा, ठीक है, तो एक किलो मिलेगा, ठीक है। इसके बाद होता है, आपको बता देते हैं, इसके बाद होता है अपघटक, आपको पता है इसके बाद होता है अपघटक, और अपघटक को इसका दस परसेंट मिलेगा तो मतलब जीरो पॉइंट वन के आसपास मिलेगा, ठीक है। तो संख्या का जो पिरामिड है वो भी सीधा है, ऊर्जा का पिरामिड है वो भी सीधा है, और यदि भार का पिरामिड देखें तो वो भी सीधा सीधा है। अब ये दस परसेंट क्या है साहब, दस परसेंट साहब ये दस परसेंट नियम है, है ना। अगर अगर हम ऐसा करें, ऊर्जा का पिरामिड अच्छा सीधा क्यों होता है ये भी बात करें, तो ऊर्जा का पिरामिड साहब सीधा इसलिए होता है, है ना, ताकि जो हमारा प्रकृति का जो संतुलित है, संतुलन है ना, वो प्रकृति का संतुलन बना रहे, प्रकृति का संतुलन ना बिगड़े, है ना। अब यदि ये पिरामिड उल्टा हो जाए, यदि ये पिरामिड कैसा हो जाए साहब, उल्टा हो जाए, ठीक है, आपको दिखा देते हैं, ये पिरामिड यदि इस टाइप का हो जाए, ठीक है, तो आपको इस टाइप का यदि पिरामिड हो जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा, उत्पादक। अब उत्पादक यहाँ पर क्या होगा, जो आपका उपभोक्ता होगा, और यहाँ पर क्या होगा, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, और यहाँ पर लास्ट में क्या होगा, अपघटक होगा, ठीक है। यदि आपको बता दें, यदि उत्पादक हमारे पास बहुत कम है, देखो अब कम जगह है तो उत्पादक क्या होगा, कम ज़्यादा और आ, कम होगा, है ना, और ज़्यादा संख्या में क्या होंगे, खाने वाले मतलब उपभोक्ता होंगे क्या, ज़्यादा संख्या में, ठीक है। इसके बाद द्वितीय उपभोक्ता और ज़्यादा संख्या में, और अपघटक होंगे बहुत ज़्यादा संख्या में। तो यार यदि उत्पादक हमारे पास हरे पौधे कम हैं, ठीक है, तो हरे पौधे कम हैं तो प्राथमिक उपभोक्ता मतलब जो शाकाहारी होंगे वो कब तक खाएंगे, कब तक जीवित रहेंगे, जितना होगा उतना खा लेंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा है ना, ठीक है। तो जो जिनको मिलेगा वो तो जीवित रह जाएंगे, ठीक है, और जिनको नहीं मिलेगा उनकी मृत्यु हो जाएगी। और जो खा गए हैं, अब जो आपके शाकाहारी हैं, जो जीवित हैं, उनको क्या करेंगे, ये द्वितीय उपभोक्ता खा जाएंगे। और द्वितीय उपभोक्ता कितना खाएंगे, क्योंकि द्वितीय उपभोक्ता की संख्या ज़्यादा है ना साहब, ज़्यादा है तो कितना खाएंगे, जितना खाएंगे उतना जीवित रहेंगे और उतना बाकी जो है ना मर जाएंगे। फिर यहाँ और ज़्यादा संख्या है, है ना, और ज़्यादा संख्या है, तो इस प्रकार से हमारा जो प्रकृति का जो संतुलन है ना वो बिगड़ जाएगा यदि उल्टा होगा तो, ठीक है। तो 10 प्रतिशत का जो नियम था ना कि 10 प्रतिशत ऊर्जा का ट्रांसलेशन होना चाहिए, तो ये खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह के लिए जो 10 प्रतिशत का नियम दिया था ना वो साहब, वो लिंडमान महोदय ने दिया था। और कब दिया था, 1942 में। तो आप ध्यान रखना कि खाद्य श्रृंखला के लिए जो दस दस प्रतिशत का नियम है वो लिंडमान महोदय ने दिया था, और कब दिया था, उन्नीस सौ बयालीस में दिया था, ठीक है। और चार्ल्स एल्टन पारिस्थितिक पिरामिड की अवधारणा, और जो आपको पिरामिड दिख रही है ना, इस पिरामिड की अवधारणा किसने दी थी, इस पिरामिड की अवधारणा दी थी, पिरामिड, इस पिरामिड की अवधारणा किसने दी थी साहब, चार्ल्स एल्टन महोदय ने दी थी। किसने दी थी, चार्ल्स एल्टन महोदय ने इस पिरामिड की अवधारणा दी थी। तो आपको याद रखो ना इसको चीज़ों को, ठीक है। आपको बता देता हूँ किस टाइप का पिरामिड कैसा होता है, तो आपको अभी यहाँ पर बता देता हूँ, जितने भी स्थलीय पिरामिड हैं, जितने भी स्थलीय पिरामिड हैं, देखो स्थलीय पिरामिड जैसे हमारा ये खाद्य श्रृंखला का हमारा पिरामिड जो है ना वो स्थलीय, ठीक है। जितने भी स्थलीय पिरामिड होंगे वो हमेशा सीधे होंगे। जैसे आपका जो वन, यदि जो वन क्षेत्र का पिरामिड बनाए तो वन क्षेत्र स्थल पे होता है, तो वन जो वन है ना वो स्थल पे है, इसका भी पिरामिड कैसा होगा, सीधा। तो ध्यान रखना जितने भी स्थलीय पिरामिड होंगे, जितने भी आपके जो जमीन पर पिरामिड होंगे, जिस जमीन पर अगर कोई सा भी पिरामिड निकालें तो वह हमेशा सीधा होगा। बट आपके जो सागर, ठीक है, सागर यहाँ पर बता देता हूँ, सागर में आपका तालाब भी आ जाएगा, ठीक है, सागर जैसे आपका तालाब हुआ, ठीक है, सागर की पिरामिड है ना, या जो मरुस्थलीय पिरामिड होते हैं, वो मरुस्थलीय पिरामिड होते हैं ना साहब, वो हमेशा उल्टे होते हैं। मरुस्थलीय पिरामिड हमेशा उल्टे और स्थलीय पिरामिड जो है ना हमेशा सीधे। तो मरुस्थलीय और जो सागरीय तालाबी जो पिरामिड होते हैं हमेशा उल्टे। अब कैसे होते हैं उल्टे, आपको बता देता हूँ। ऊर्जा के आधार पर अगर इस पिरामिड को बनाएं तो देखो आपको पता है सागर जो होता है, सागर में सबसे छोटे कौन होते हैं, प्लवक। कौन होते हैं, प्लवक होते हैं, ठीक है, ये बता दिया प्लवक होते हैं। और प्लवक की संख्या आपको पता है बहुत कम होती है, ठीक है, उससे ज़्यादा होते हैं थोड़े से सूक्ष्म जीव की बात करें उससे ज़्यादा सूक्ष्म जीव होते हैं, ठीक है, और उससे ज़्यादा कौन होते हैं, उससे ज़्यादा कौन होते हैं, जैसे उससे ज़्यादा आपकी छोटी छोटी जो मछली होती है, छोटी छोटी ज़्यादा मछली हो गई, ठीक है, उससे ज़्यादा कौन होते हैं, उससे ज़्यादा आपको जैसे बड़ी मछली जैसे शार्क मछली, ठीक है, शार्क मछली की संख्या आपको दिखेगी क्या, शार्क मछली की संख्या दिखेगी क्या होगी, बहुत ज़्यादा दिखेगी, ठीक है। ऊर्जा के आधार पर बता रहा हूँ। तो देखो जो प्लवक है, प्लवक की ऊर्जा सबसे कम होगी, उससे ज़्यादा ऊर्जा किसकी होगी, सूक्ष्म जीव की होगी, उससे ज़्यादा किसकी होगी, छोटी छोटी जो मछली होंगी उनकी ऊर्जा होगी, और उनसे ज़्यादा कौन सी मछली की होगी, जो बड़ी मछलियाँ होंगी उनकी ऊर्जा होगी। तो अगर ऊर्जा के आधार पर यदि सागर का जो है ना, तालाब का जो मरुस्थलीय भाग का पिरामिड बनाए तो वो हमेशा कैसा होता है, उल्टा होता है, क्योंकि ऊर्जा के आधार पर, क्योंकि सबसे ज़्यादा ऊर्जा ऊर्जा होगी जो बड़ी मछली की होगी, है ना, सबसे कम किसकी, प्लवक की, उससे ज़्यादा सूक्ष्म जीव की ऊर्जा होगी, उससे ज़्यादा जो छोटी छोटी मछली होती है कुछ उनकी होगी, उनसे ज़्यादा होगी जो सबसे बड़ी मछली होगी जैसे शार्क मछली, भेल मछली, उनकी होगी, ठीक है। तो इस टाइप से इनका जो पिरामिड होता है, स्थलीय जो सागरीय पिरामिड, मरुस्थलीय पिरामिड, तालाब, ये हमेशा उल्टे होंगे और स्थल वाले जो होंगे हमेशा कैसे होंगे, सीधे होंगे, ठीक है। तो स्थल वाले सीधे पिरामिड होते हैं, सागर, मरुस्थलीय और तालाब वाले जो पिरामिड होंगे हमेशा उल्टे होंगे, तो इनको आपको याद रखना है, ठीक है। चलो आई होप आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब जंतुओं के उनके उपभोग के आधार पर कुछ आपके उनके टाइप बता दे रहा हूँ, जैसे शाकाहारी, ठीक है। जैसे अगर हम शाकाहारी की बात करें तो शाकाहारी कौन होते हैं, कुछ जंतु भोज्य पदार्थों के लिए केवल पौधों पर डिपेंड करते हैं, जो पौधों पर डिपेंड करते हैं वो शाकाहारी होते हैं, ठीक है। कुछ जंतु भोजन के लिए अन्य जीवों पर आश्रित होते हैं, ठीक है, जो जीवों को खा जाते हैं वो मांसाहारी होते हैं, ठीक है। अब मांस देखो आपको बता देता हूँ, शाकाहारी देखो शाकाहारी में जो गाय, भैंस, बकरी, हिरण, ठीक है, गाय, भैंस, बकरी, हिरण, ये शाकाहारी हुआ, ठीक है। अब मांसाहारी में कौन कौन आता है, ठीक है, जो अपने जंतुओं पर डिपेंड करते हैं, जैसे शेर हुआ, चीता हुआ, बाघ हुआ आदि मांसाहारी जानवर हैं, ठीक है। चलो सर्वाहारी कौन होते हैं, तो सर्वाहारी जो क्या करते हैं, जो पशु, पौधे अथवा पौधों से, देखो जो आपके पौधों को भी खाते हैं और जो पशुओं को भी खा जाते हैं, ठीक है, है ना, उत्पाद जानवरों के मांस को भी खा जाते हैं, ठीक है। तो इन्हें क्या बोलते हैं हम? सर्वाहारी, ठीक है। जो पौधों को भी खाएं, प्राथमिक उपभोक्ता को जो को भी खाएं, पशुओं को खाएं, वो मांसाहारी, ठीक है। मांसाहारी में सबसे पहले काउंट कर लेना साहब आप मानव को, ठीक है। किसको कर लेना? मानव को, फिर बाद में आप कौआ को करना, भालू को। चलो अब हम परजीवी की बात कर लेते हैं। जो पशु अपना भोजन अन्य जीवों द्वारा पचाए गए भोजन से प्राप्त करते हैं परजीवी कहलाते हैं, ठीक है। जैसे एक जीव ने भोजन अपना खा लिया और उसका भोजन जब पच गया है ना, तो उस पचाए गए भोजन से वो भोजन प्राप्त करेंगे, वो परजीवी कहलाते हैं। और परजीवी एक कोशीय अथवा बहुकोशीय होती हैं, ठीक है। आपको बता रहा हूँ विद एग्जाम्पल, टेंशन मत लो, ठीक है। जैसे आपका सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या हुआ बेटा? जू हुआ। क्या हुआ दोस्तों? जू, जुआ। जुआ तो आप जानते हो आपके सिर में पड़ता है, ठीक है। आपने भोजन खाया, आपने भोजन खाया, आपने भोजन खाया तो आपके शरीर में एनर्जी गई, और आपके शरीर में एनर्जी गई, आपके सिर में भी एनर्जी गई, और सिर में कौन पड़ गया ससुरा? जुआ पड़ गया। और जुआ क्या कर रहा है ससुरा? आपके जो शरीर में जो एनर्जी थी, आपके जो सिर है ना, आपका जो सिर में जो ब्लड था ना, उसको खा रहा है, खा रहा है ना जुआ, है ना। तो जैसे गोल कृमि हुआ, फीता कृमि हुआ, जो आपका जुआ हुआ, मलेरिया पैरासाइट हुआ, आदि परजीवी हैं, ठीक है। ये परजीवी के काम क्या है? परजीवी अन्य प्राणियों के शरीर पर या शरीर के भीतर रहते हैं, वह उन्हीं से भोजन प्राप्त करें। जैसे आपका कोई सा भी बेटा, जैसे कोरोना हुआ, कोरोना सारा हम तो खा रहे हैं और हमारे अंदर घुसकर है ना वो खुद खा रहा है, खुद खा रहा है ना। जैसे जुआ है, जुआ हमारे सिर में तो ससुरा पड़ जाता है और हमारे सिर को खाता जा, जाता है, ठीक है। तो जुआ हुआ है ना, ये फीता कृमि हुआ, ये क्या हुआ जो है ना, ये क्या है, ये ये हमारे परजीवी हैं, ठीक है, जो अन्य प्राणियों के शरीर पर या शरीर के भीतर रहते हैं, ठीक है, और उनको खाते रहते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट है आपका मृतोपजीवी। मृतोपजीवी जो पशु अपना भोजन मृत तथा अपघटित जैविक पदार्थों से, जो मरे हुए जैविक पदार्थों से, मरे हुए पदार्थों से क्या करते हैं, है ना, अपना भोजन पकाते हैं, ठीक है। जैसे कोई देख रहा है, एक व्यक्ति ना टुकुर टुकुर देख रहा है कि कब ये साला मरता है और मैं कब इसको खाता हूँ, है ना। जैसे कौआ देख रहा है चूहा को, साला ये कब मरता है और कब मैं इसको खाता हूँ, ठीक है, है ना। तो इस टाइप के मृतोपजीवी है ना, जो पशु अपना भोजन है ना मृत तथा अपघटित जैविक पदार्थों से प्राप्त करते हैं, मृतजीवी कहलाते हैं। जैसे लैक्टोबैसिलस है ना, लैक्टोबैसिलस, एसिटोबैक्टीरिया मृतोपजीवी है, ठीक है। तो ये मृतोपजीवी होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, और अगली वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। लेकिन आप हमारा मोटिवेशन डबल कीजिए वीडियो को लाइक करके और वीडियो को शेयर करके, ठीक है। अपने फ्रेंड सर्कल में सभी को वीडियो शेयर करें ताकि सभी लोग पढ़ें और तभी हमारा मोटिवेशन डबल होगा। और अगली वीडियो हम जल्द ही लेकर आने वाले हैं, और अगली वीडियो जो होगी वो क्वेश्चन से रिलेटेड होगी। आपको थ्योरी उसमें नहीं दूंगा, केवल आपको क्वेश्चंस कराऊंगा विथ फैक्ट के साथ, ठीक है। जिस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं हर एक टाइप के क्वेश्चन को मैं लेकर आऊँगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much.